जेहिं दोस्तों मेरा नाम है अभिशेथ इसका नाम है रेडमी नोट 10 प्रो इसका नाम है रेडमी 10 प्राइम इसका नाम है रियल मी 8 और इसका नाम है रियल मी 8S 5G और आप देखना शुरूप कर चुके ही AR Unbox इस वीडियो में हम करने वाले इन चारो फोन के बीच में दो घंटे का BGMI बैटरी डेनिंग टेस्ट गाइज मैं आपको बताऊंगा कि दोनों फोन में 100% बैटरी के बाद 2 घंटे की BGMI गेमपले के बाद कितने % बैटरी डेन होती है और साथी साथ क्या कोई हीटिंग इसू नोटिस होता है या नहीं सो गाइज वीडियो बहुत यारा इंटरेस्टिंग और यूजफुल है आई ये भी नाकिशी देरी के इस वीडियो को आरम भू करते हैं सो गाइज सारे फोन की स्पेसिफिकेशन आप उपर देख सकते हैं कि कौन से फोन की क्या स्पेसिफिकेशन नेक्स नम बात करते हैं दोस्तों सभी डिवाइसेज की बैटरी के बारे में Redmi Note 10 Pro में आपको 5020 एमज की बैटरी मिलती है Redmi 10 Prime में आपको 6000 एमज की, Realme 8 में आपको 5000 एमज की और Realme 8S 5G में भी आपको 5000 एमज की बैटरी मिलती है बाकि दोस्तों मारे फोन्स सभी लेटेस्ट शॉट्वेर पे रन कर रहे हैं यहाँ पे Redmi Note 10 Pro और Redmi 10 Prime रन कर रहा है Android 11 के साथ MIUI 12.5 पे वहीं पे Realme 8 और Realme 8S 5G रन कर रहा है Realme 2.0 के साथ Android 11 पे बाकि दोस्तों सभी फोन्स में जो हाईयर रिफ्रेस रेट है मैंने उसको यहाँ से सेट अप कर दिया है Redmi Note 10 Pro में आपको मिलता है 120 Hz का रिफ्रेस रेट, Redmi 10 Prime में आपको 90, Realme 8 में आपको 60 और Realme 8S 5G में आपको 90 Hz का रिफ्रेस रेट मिलता है बाकि एक बार दोस्तों मैं आपको सभी डिवाइसे में बैटरी चेक करवा देता हूं जब हमने इसको स्टार्ट केया था तो सभी डिवाइसे की बैटरी 100% थी बट अभी Redmi Note 10 Pro की बैटरी है 98% Redmi 10 Prime की बैटरी है 97% और Realme 8S 5G की बैटरी 97% है बाकि एक बार मैं आपको सभी डिवाइसे का टेंपरेचर चेक करवा देता हूं दिन आप नोटिस करेंगे Redmi Note 10 Pro का टेंपरेचर है 39 डिगरी सेल्सियस Redmi 10 Prime टेंपरेचर की बात करें 36.9 डिगरी सेल्सियस Realme 8 का टेंपरेचर 36.8 डिगरी सेल्सियस और यहाँ पे Realme 8S 5G का टेंपरेचर है 36.7 डिगरी सेल्सियस अब हम यहाँ से अपने सभी फोन में BGMI ओपेंड कर लेते हैं सभी फोन में दोस्तों अगर हम बात करते हैं ग्राफिक सेटिंग की तो सभी फोन में आपको Maximum HD High और Smooth और Balance में Ultra का option मिलता है बाकि यहाँ पे Extreme का option किसी भी फोन में आपको नहीं मिलता बाकि दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि सभी फोन में हम दो गंटे का BGMI बैटरी देनिंग टेस्ट करने वाले हैं बाकि मैं आपको बता जो कि जितनी भी अलग-अलग अलग-अलग ग्राफिक सेटिंग में 30 30 मिनट के हम सभी ग्राफिक सेटिंग में गेम प्ले करेंगे अभी सबसे पहले हम यहां से स्टाप वाच को अन करते हैं उसके बाद सभी डिवाइसेज में HD हाई सेटिंग में BGMI गेम प्ले को भी स्टार्ट कर लेते हैं सुगाई 30 मिनिट HD हाई पर BGMI गेम प्ले के बाद अभी Redmi Note 10 Pro की बैटरी है 91% Redmi 10 Prime की बैटरी है 90% Realme 8 की बैटरी है 89% और Realme 8S 5G की बैटरी है 91% एक बार मैं आपको सभी डिवाइसर का टमपरेचर चेक करवाता हूँ दिन आप लोग यहाँ पर नोटिस करेंगे कि Redmi Note 10 Pro जा चुका है 45.2 डिगरी सल्सियस Redmi 10 Prime की बात करते है 44.2 डिगरी सल्सियस Realme 8 की बात करते है 43.1 डिगरी सल्सियस और यहाँ पर हम बात करते है Realme 8S 5G की तो उसका टमपरेचर जा चुका है 40.4 डिगरी सल्सियस अभी हमें एक बार फिर से BGMI अप्लिकेशन ओपेन कर लिए हैं यहाँ से हम सभी फोन में अब गाफिक सेटिंग को चेंज कर देते हैं अब हम कर देते हैं सभी फोन में बैलेंस अल्ट्रा उसके बाद हम फिर से एक बार 30 मिनिट का गेम प्ले स्टार्ट करते हैं तो गाईज एक घंटे कंप्लीट हो चुके हैं एक घंटे के बाद अगर हम बात करता हूँ सबसे पहले बैटरी परसंटेज की दिन आप नोटिस करेंगे Redmi Note 10 Pro की बैटरी है 84% Redmi 10 Prime की बैटरी है 84% Realme 8 की बैटरी है 81% और यहाँ पे Redmi 8S 5G की बैटरी है 85% मैं आपको सभी डिवाइसे का एक बार टेंपरेचर दिखा देता हूँ Redmi Note 10 Pro का टेंपरेचर जा चुका है 46 degree Celsius तक वहीं पर हम बात करते हैं Redmi 10 Prime की तुछ का टेंपरेचर है 45.3 degree Celsius वहीं पर हम बात करते हैं Realme 8 की तुछ का टेंपरेचर है 45.8 degree Celsius और दोस्तों कर हम बात करते हैं Realme 8S 5G की तो इसका temperature आपको notice होगा 42.2 degrees Celsius बाकि अभी आप लोगों ने देखा कि Realme 8 में overheating की warning भी आ गई थी और वो उसमें BGMI अपने आप close हो चुका था पर दोस्तों एक बार फिर से हम सभी phones में BGMI को open करते हैं अब हम दोस्तों सभी phones की जो graphic setting उसको change करते हैं सबको एक बार हम यहाँ से smooth ultra पर सेलेक्ट कर लेते हैं तो गाईज एक घंटे 30 मिनिट BGMI गेमपले के बाद अगर हम बात करते हैं बैटरी की तो Redmi Note 10 Pro की अभी बैटरी है 78% Redmi 10 Prime की बैटरी है 79% Realme 8 की बैटरी है 73% और Realme 8S 5G की बैटरी है 79% एक बार में आपको सभी devices के temperature दिखा देता हूँ Redmi Note 10 Pro का temperature जा चुका है 46.5 degree Celsius वहीं पे Redmi 10 Prime का temperature जा चुका है 45.5 degree Celsius Realme 8 का temperature जा चुका है 46.2 degree Celsius और Realme 8S 5G का temperature जा चुका है 42.8 degree Celsius सो गाई जी यहाँ पर अभी एक गंटे 30 मट हो चुकी हम एक बार फिर से सबी फोन्स में BGMI को ओपन करते हैं और एक बार फिर से हम यहाँ पर ग्राफिक सेटिंग को चेंज करते हैं इस बार गेम प्ले में हम ग्राफिक सेटिंग रखने वाले हैं स्मूथ में लो सभी फोन्स में हमने सेलेट कर लिया हैं तो गाईश फाइनली हमारा चारो फोन्स का बीजे माई बैटरी डेनिंग टेस्ट कम्प्लीट हुआ यहां पर हमने दो घंडे के एप्रॉक्स बीजे माई में गेम प्ले किया सबसे पहले मैं आपको चारो डिवाइस इच का बैटरी बताता हूं जिन आप नोटिस करेंगे कि रेड्मी नोटेन प्रो की बैटरी है रियल्मी एड की बैटरी है सबसे जयादा कौन फोनमे बैटरी डेन हूई यह रियल इन उसके बाद बैटरी डेन हुई है रेड्मी इन प्राइम में रिजन यह है कि भले इसमें आपको 6000 image की बड़ी बैटरी मिलती है जिसके इसमें कम से कम आपको 78 या 80% के करीब बैटरी मिलनी चाहिए थी लेकिन यहां पे आपको सब के बरावर बैटरी रेन नोटीस होगा उसके बाद दोस्तों बैटरी रेनिंग हुआ है रेडमी नोटेन प्रो में देन लास्ट में जिसका सबस्ते अधा बढ़ियां परफार्मेंस था वो था रियल मी 8S 5G का बाकिकर हम बात करते हैं सबी डिवाइसे के टेंपरेचर के देन आप नोटीस करेंगे कि रेडमी नोटेन प्रो का टेंपरेचर जा चुगा है 45.7 डिग प्राइस का टेमपरेचर तो सबसे पहले नभर यहां पर जो पर्फार्मेंस निकल के आता है वो आता है ďल मी 8S 5G का सेकेंड आता है रेडमी नोटेन प्रो का थार्ड यहां पर जो थोडА सा वाकिंग रियल्ट है वो रेडमी एड़ बाईम का और लाश्ट में आता है रि